नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आने वाली जो ज़ीरो दो सौ अड़तीस की पेडी है उसको कैसे बचाएँ। किसान भाइयों, इस साल इतना ज़्यादा नुकसान हुआ किसानों का कि बयान करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और पौधे गन्ने का तो 40 परसेंट बचा लिया गया, लेकिन पेडी गन्ने में बहुत ही ज़्यादा नुकसान है। और अगले वर्ष जितना भी हमारा पौधा गन्ना है उसकी पेडी बनेगी और उस पेडी को कैसे बचाया जाए। किसान भाइयों, आज की वीडियो बहुत खास है। अगर आपने ये सारे कार्य कर लिए तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका पेडी गन्ना बिल्कुल बच जाएगा, कोई भी नुकसान उसमें नहीं होगा। लेकिन वीडियो पूरी सुननी पड़ेगी, पूरी जानकारी लेनी पड़ेगी। किसान भाइयों, अब से एक महीने बाद पौधा गन्ना कटना स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है? किसान भाइयों, हम गलती क्या कर रहे हैं कि ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ना हो या पेडी गन्ना हो, हम समझते हैं कि एक बार हमने दवाई डाल दी और अब हमें पहले की तरह, जैसे स्टार्टिंग में हम एक बार दवाई डाल देते थे और दो तीन महीने तक हमें कुछ नहीं डालना पड़ता था, हम उसको ऐसे ही चलाना चाह रहे हैं। जबकि सच्चाई ये है कि आपको ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ना जब तक है इक्कीस से पच्चीसवें दिन स्प्रे करनी पड़ेगी। अब सवाल ये उठता है कि इक्कीस से पच्चीस दिन जब मैं स्प्रे बताता हूँ तो किसान भाई समझते हैं कि इसमें तो बहुत ज़्यादा खर्च आ जाएगा। किसान साथियों, बिल्कुल भी खर्च नहीं आएगा, चाहे आप पूरी वीडियो सुनने के बाद एस्टिमेट लगा लेना कि कितना खर्च आने वाला है, बिल्कुल भी खर्च नहीं आएगा किसान भाइयों। तो अब करना क्या है कि जैसे ही हमारा अब पौधा गन्ना कटेगा अगले महीने, तो आपको सबसे पहले जो क्लैंट्रानिलिप्रोल साल्ट आता है, मैंने उस पर बहुत सारी वीडियो बनाई है, इसको मैं देसी कोरोजन भी कहता हूँ किसान भाइयों। ये चार हज़ार रुपये की एक लीटर पड़ती है और कम से कम तीस बीघे में ये पड़ जाती है किसान साथियों। इसके बड़े बेहतरीन रिजल्ट किसानों को मिले हैं। पौधा गन्ने के खेत में कटाई लगने से पहले आप इसको पानी में चला दो या यूरिया में मिला के आप सारे खेत में बिखराव करके पानी दे दीजिए कटाई करने से पहले। क्योंकि क्या होता है किसान भाइयों, पिछले साल भी मैंने नोट करा है कि जब हम अपने पौधे गन्ने की कटाई शुरू कर देते हैं तो मान लीजिए एक खेत है, दस बीघे का खेत है, और जब तक हम उसको छील के काट के निकलेंगे उसका जो पीछे कटा हुआ गन्ना रहता है उसमें रोग आना शुरू हो जाता है पहले से। सबसे पहले काम तो आपको ये करना है। अगर आपको ये कहीं पे भी मिल जाती है तो आप वहीं से ले लो, ये अब बहुत जगह अवेलेबल है, बहुत सारे लोग इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। अगर आपको कहीं नहीं मिलती तो मेरे पास से मंगा लो, मैं वीडियो के ऊपर नंबर भी दे रहा हूँ, इस नंबर पे अपना एड्रेस दे देना, वहीं पे आ जाएगी, और नहीं तो मेरे पास से आके ले जाना, मुझसे एड्रेस पूछ लेना। अब आगे चलते हैं। जैसे ही आपने ये दवाई कर ली किसान भाइयों, आपका गन्ना बिल्कुल सिक्योर हो जाएगा, चाहे आप, क्योंकि अब सर्दियां हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं आएगी, बहुत आसानी से आपका गन्ना बिल्कुल इस फेस को पार कर लेगा। शुरू में आपके पेडी गन्ने में कोई भी रोग नहीं आएगा, यहीं से ही आपका गन्ना बच के चलना स्टार्ट हो जाएगा।
अब अगला काम आपको क्या करना है, जब आप अपने पेडी गन्ने को, पौधे गन्ने को काट लें, किसान साथियों आपको लालच ना करते हुए 28 इंच की अगर आपने बुआई कर रखी है, आठ खूड़ छोड़ के एक खूड़ जो पेडी गन्ने का बचेगा उसको शुरू में ही काट दो, क्योंकि बाद में जब गन्ना बन जाता है तो किसान को लालच आ जाता है कि भाई मेरा तो गन्ना बहुत अच्छा खड़ा, मैं नहीं काटता इसे। किसान भाइयों लालच बिल्कुल नहीं करना, मैं आपको गारंटी शुदा कह रहा हूं गन्ना नहीं घटेगा। मार यही खा जाओगे अगर आपने आठ खूड़ पे एक खूड़ नहीं काटा तो। उसको तुरंत खत्म कर दो, जो छप्पन इंच की दूरी बचेगी वो पूरे साल भर आप उसमें स्प्रे कर पाएंगे। नहीं तो आठ फुट सात फुट का गन्ना होते ही स्प्रे लगनी बंद हो जाएगी और आपका गन्ना बना बनाया बिल्कुल बाद में बिगड़ जाएगा। आपने देखा होगा कि इस साल भी बहुत सारे गन्ने के खेत बाद में खराब हुए, बरसात आने के बाद खराब हुए। तो आपको आठ खूड़ पे एक खूड़ पेडी गन्ने का जो नई पेडी आपकी बनेगी उसमें काटना ही है, ताकि आप पूरे साल भर उसमें घूम सको, पूरे साल भर उसमें आप स्प्रे कर सको।
क्या पटाखे से फूट रहे हैं?
अब दो काम हो गए, कोरोजन चला दी और ये आपने आठ फुट पे एक फुट छोड़ दिया। आप अब आगे क्या करना है, उसके 21वें दिन से 25वें दिन में आपको एक सस्ता कीटनाशक लेना है जो आपको केवल 500 सौ एम एल लेना है प्रति एकड़। उसके साथ केवल एक फंजीसाइड मिलाना है, सस्ता फंजीसाइड जैसे कार्बेंडाजिम मैनकोजेब, टेबुकोनाजोल, एजिक्सोस्ट्रोबिन, कोई भी फंजीसाइड सस्ता आपको लेना है 250 ग्राम। 500 एम एल प्रति एकड़ आपको लेनी है कोई भी कीटनाशक। अब मैं कीटनाशक भी बता देता हूं और ये आपको कैसे इस्तेमाल करने वो भी बता देता हूं, क्योंकि शुरू में इसमें जो बीमारी आती है वो है कनसवा। कनसवा अब इतना ज्यादा इफेक्ट हमारे गन्ने को नहीं करता जितना टॉप बोरर और पोका बोइंग करते हैं। तो अभी शुरू में आपको जब फरवरी के बाद आप कोरोजन कर चुके होंगे, आपको जो सबसे पहली स्प्रे करनी है वो है हमला, या इसके स्थान पे आप नागार्जुन कंपनी की प्रोफेक्स आती है, बहुत सस्ती दवाई है, या आप लीथल सुपर भी ले सकते हैं किसी अच्छी कंपनी की, उसका स्प्रे कर दो। 500 सौ एम एल लेनी है, उसके साथ एक फंजीसाइड लेना केवल 250 ग्राम। अब मैं 250 ग्राम कम मात्रा इसलिए कह रहा हूं किसान भाइयों क्योंकि स्टार्टिंग में फंगस का खतरा नहीं है। ये हल्की दवाइयां मैं इसलिए बता रहा हूं कि जब बरसात आएगी तो मैं आपको हैवी दवाइयां बताऊंगा कि तब आपको क्या इस्तेमाल करना। बहुत ही कम दवाई में, बहुत ही कम रुपए में आप अपने पेडी गन्ने को बचा पाएंगे। तो आपने हल्की एक पहली स्प्रे कर दी 20 से 30 दिन के बीच में। अब आते हैं अगली स्प्रे पे, 25 दिन पे आपको अगली फिर करनी है कार्बोसल्फान, या इसका मैं नाम बताऊं मार्शल के नाम से कार्बोसल्फान बाजार में आपको 25 परसेंट ईसी यानी घुलनशील दवाई मिल जाएगी, उसका इस्तेमाल करना है। यानी कि कहने का मतलब मेरा यह है, शुरू की जो तीन स्प्रे आप करेंगे बरसात से पहले 25-25 दिन के अंतराल पे, उसमें बहुत सस्ती दवाई आपको इस्तेमाल करनी है। हमला हो गया, कार्बोसल्फान मार्शल हो गई, या फिर आप प्रोफेक्स जो नागार्जुन कंपनी की आती है वो हो गई, या और भी कोई भी अन्य दवाई बाजार से आप किसी भी अच्छी कंपनी की सस्ती दवाई जो केवल पाँच सौ एम एल चार सौ रुपये तक, साढ़े तीन सौ रुपये तक ही आ जाए, और दो सौ पचास एम एल फंजीसाइड लेना है कोई भी अच्छा, और उसके साथ आपको स्प्रे कर देनी है। फंजीसाइड में केवल सीओसी नहीं लेनी किसी के साथ भी, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड किसी के साथ नहीं चलती, वो नहीं लेनी। और कोई भी फंजीसाइड आप किसी भी कीटनाशक के साथ मिला के सस्ते के साथ पच्चीसवें दिन स्प्रे करते रहो, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। अब आपका गन्ना बड़ा होना स्टार्ट हो जाएगा और बरसात आने का टाइम आ जाएगा किसान भाइयों तीन स्प्रे के बाद। अब आपको लेनी है अच्छी दवाइयां, क्योंकि बरसात के समय पे फंगस भी ज़्यादा आती है और रोग भी ज़्यादा लगते हैं। तो किसान भाइयों पहली दवाई आपको लेनी है बायर कंपनी की रिजेंट गोल्ड। 18 परसेंट इसमें रिजेंट की मात्रा आती है घुलनशील, उसका स्प्रे करना आपको। ये केवल 250 ml ही बहुत हो जाती है किसान भाइयों, 250 ml ही, 300 ml ले लो ज़्यादा ज़्यादा, इससे ज़्यादा पाँच बीघे में नहीं लेनी। इसके साथ कोई भी फंजीसाइड लेके स्प्रे कर दो, कोई दिक्कत नहीं आनी एक महीने तक। लेकिन हमें अपना जो नियम है वो नहीं तोड़ना पच्चीसवें दिन स्प्रे का, चाहे अंधे आए या तूफान आए, आपको करना ही करना है। ये नहीं सोचना कि रोग आया या नहीं आया, अगर यहां ये सोच लिया तो मार खा जाओगे। उसके बाद पच्चीसवें दिन फिर आपको स्प्रे करनी है कॉन्फिडोर की, बायर कंपनी की, इसके अंदर इमिडाक्लोप्रिड आता है। किसान भाइयों ये जो मैं आपको दवाइयां बता रहा हूं, इनके बाहर कोई बीमारी बचती ही नहीं है। आपको चार चार दवाइयां नहीं खरीदनी बाजार से कि भाई ये भी लगा लो वो भी लगा लो, आप दुकान पे जाओगे छह छह दवाइयां बता देते हैं कि बीमारी नहीं, केवल एक दवाई, महंगी दवाई होगी तो 300 सौ एमएल लेनी है, जैसे रिजेंट गोल्ड, कॉन्फिडोर, ये हैवी हैवी दवाइयां हैं जो बरसात के लिए मैं बता रहा हूं, और शुरू में हमने हल्की लगाई हैं, तो आपको केवल पांच कॉन्फिडोर भी 300 सौ एमएल ही लेनी है और इसके साथ एक फंजीसाइड लेना, सब बीमारियां समाप्त हो जाएंगी किसान भाइयों। अब अगली जो आपको स्प्रे लेनी है किसान भाइयों, वो भी आपको अच्छी कंपनी की थायोमेथोक्सम लेनी है। थायोमेथोक्सम लिक्विड में थर्टी एफ एस यानी तीस परसेंट में मान लो ये थायोमेथोक्सम आती है, लाल रंग की दवाई आती है, आप रेनो के नाम से आती है, आप बाजार में कहीं से भी ले लेना, आपको मिल जाएगी, या और भी कई कंपनियां इसको बनाती हैं। अच्छी कंपनी की लीजिए थायोमेथोक्सम थर्टी एफ एस, आप इसका स्प्रे कर दीजिए पच्चीसवें दिन। तो मैंने आपको तीन दवाइयां तो बरसात की बताई, कॉन्फिडोर बायर कंपनी की, रिजेंट गोल्ड और थायोमेथोक्सम थर्टी एफ एस, ये तो होगी बरसात की। और कार्बोसल्फान यानी मार्शल हमला बताइए मैंने आपको, लीथल सुपर बताइए मैंने आपको, प्रोफेक्स नागार्जुन कंपनी की बताई है। तो मैंने छह सात दवाइयां आपको ये बता दी। शुरू में हल्की दवाइयां, बाद में बरसात के टाइम ये मैंने थोड़ी हैवी दवाइयां बताई हैं। बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं है किसान भाइयों, तेरह चौदह सौ रुपये के आसपास आ जाएगी।
पाँच सौ एम एल और आपको लेनी है सिर्फ़ तीन सौ एम एल। तो किसान भाइयों, ये सारी स्प्रे का खर्चा आप लगा लेना, बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा नहीं पहुंचेगा, आपका सारा गन्ना बच जाएगा, पेडी गन्ना भी। और आप चाहें तो ये ही सारी दवाइयां अपने पौधे गन्ने पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, निश्चित रूप से आपका सारा गन्ना बचेगा। जिस भी किसान ने इस साल भी ये आ, नियम बनाया कि मुझे 25वें दिन स्प्रे करनी, उनका सारा गन्ना बिल्कुल ठीक खड़ा है। आप अपने दिल पे हाथ रख के देखिए कि आपने ये काम किया या नहीं किया। किसान भाइयों, पहले जीरो दो सौ अड़तीस गन्ने में रोग नहीं थे, अब इसकी इम्यूनिटी कमजोर हो चुकी है। अगर आप इसको दवाइयां नहीं देंगे तो ये खराब हो जाएगा। इस, इस, इस बात से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। इसीलिए आपको हर 25वें दिन स्प्रे लगानी ही लगानी पड़ेगी जब तक ये गन्ना है। और नुकसान से बचना है तो ये काम आपको करना ही करना पड़ेगा किसान भाइयों। और एक बात लास्ट में फिर बता दूं, अगर आप आठ खूड़ पे एक खूड़ खाली नहीं छोड़ेंगे तो आप स्प्रे सही से नहीं कर पाएंगे। अगर आप करवाते हैं किसी से स्प्रे, वो भी सही से स्प्रे नहीं करता, आप देख नहीं पाते कि वो अंदर स्प्रे कर रहा है सही से या नहीं, तो आपको बिल्कुल भी ये नहीं सोचना कि मैं आठ खूड़ पे क्यों खूड़ छोड़ दूं और ये तो मेरा गन्ना घट जाएगा। नहीं, आप ये भी देख लेना कि जहां आप खूड़ छोड़ोगे वहां सबसे अच्छा गन्ना होगा। किसान साथियों, जब तक हमें एक अच्छा बीज नहीं मिलता, इस बीज को चलाना पड़ेगा। मैं बहुत किसानों के पास घूमता हूँ, कोई किसी बीज को अच्छा बता रहा, कोई किसी को, और अभी किसानों के पास है भी नहीं। तो जब तक एक अच्छा बीज नहीं मिलता, आपको ये सावधानी जरूर अपनानी पड़ेगी। और किसान साथियों, इस तरीके से अगर आप इसका पेडी गन्ने का प्रबंधन करेंगे तो निश्चित रूप से आपका पेडी गन्ना बच जाएगा।
जहाँ पटाखे से फूट रहे
वीडियो में अभी भी बहुत कुछ है बताने के लिए, इसीलिए मैं कहता हूं किसान साथियों चैनल को सब्सक्राइब करें।
हैं?
आगे आने वाली वीडियो में भी मैं बहुत रोचक, बहुत अच्छी जानकारी आपको दूंगा कि कैसे हम और अच्छे तरीके से प्रबंधन करें, कैसे बुआई करनी है, किस तरीके से हम अभी जीरो दो सौ अड़तीस को चलाएं, या और भी बहुत सारी जानकारी मैं देता रहता हूँ।
जहाँ पटाखे से फूट रहे हैं?
लेकिन आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी ये जानकारी मिलेगी, संपूर्ण जानकारी मिलेगी। धन्यवाद।